हेलो एवरीवन, अगर आपने आईबीएस के लिए अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि कैसे आप 1.5 डेज में आईबीएस के लिए बेस्ट प्रिपरेशन कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको कौन-कौन से मटेरियल्स लेके जाने हैं एंड आपको पेपर में टाइम मैनेज कैसे करना है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आज की, मतलब फोर्टीन्थ मई की। मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि आपने लॉ पहले कभी नहीं पढ़ा है, तो आपको लॉ एक बार तो अच्छे से समझना ही पड़ेगा, क्योंकि डायरेक्टली अगर आप एग्जाम में लॉ को पढ़ोगे तो आपको वो इंटरप्रेट करने में मुश्किल होगी। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप लॉ का कोई मैराथन देख लेना नवंबर ट्वेंटी वाला, क्योंकि अगर कोई फैकल्टी लाइव मैराथन ले रहा है तो वो वन एक्स की स्पीड पे होगा और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम कर लेगा। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप कोई मैराथन देख लेना नवंबर 23 वाला, या फिर रिवीजन वीडियो देख लेना चैप्टर वाइज आपके हिसाब से टू एक्स की स्पीड पे, जिससे आपका टाइम कम लगे और आपको लॉ ऊपर ऊपर से बस समझ में आ जाएगी बेसिकली इस प्रोविजन में क्या लिखा है, इस प्रोविजन आपको याद नहीं करना, याद तो आपको वैसे भी नहीं होगा। दूसरा, आपको एस सी एम पी सब्जेक्ट जो है वो आपने पहले कभी नहीं पढ़ा होगा, उसमें आपको सिर्फ एक टॉपिक जो है वो अच्छे से कर लेना है, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। ये ऐसा क्यों है? क्योंकि बाकी सारे टॉपिक्स में मोस्टली आपको थियरी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे या फिर अगर प्रैक्टिकल भी पूछे जाएंगे तो आप देख के कर सकते हो आराम से, लेकिन स्टैंडर्ड कॉस्टिंग आप देख के आराम से नहीं कर सकते। आपने पहले पढ़ा होगा तो आपको भी पता है कि स्टैंडर्ड कॉस्टिंग थोड़ा टिपिकल पार्ट है। तो आपको स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का एक वीडियो देख लेना है, कोई भी रिवीजन वीडियो उस चैप्टर का, उसके ज-, जितने भी फॉर्मुलाज है वो आपके पास होने चाहिए और उसको कैसे अप्लाई करना है वो एक बार क्वेश्चंस करके देख लेना। तो ये दो चीज आपको आज के आज ही खत्म करनी है रात को सोने से पहले। फिर आप कल उठना पंद्रह मई को, आपके पांचों सब्जेक्ट्स के एग्जाम सभी खत्म हुए हैं। अगर आप ऐसे कोई कैंडिडेट थे जिसके, जिसने सिर्फ सेकंड ग्रुप दिया है या फिर जो सिर्फ आईबीएस दे रहा है या पहले एग्जाम्पशन थी इसलिए उन्होंने दिया नहीं कोई पेपर, तो आप क्या कर सकते हो, सिर्फ उन पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए जिसके आपने एग्जाम नहीं दी है, उन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के लिए आप एक मैराथन देख सकते हो टू एक्स की स्पीड पे, ताकि आपको थोड़ा बहुत रिमा-, आपको थोड़ा बहुत दिमाग में घुस जाए कि वो सब्जेक्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं, कहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या टॉपिक्स है, उनको कैसे समझना है। लॉ और एस सी एम पी इन दोनों का आप एक इंडेक्स पढ़ना, सिर्फ आपको इंडेक्स पढ़ना है, देखना है कि भाई कहाँ कहाँ पे कौन सारी चीज़ें हैं, वो आप मॉड्यूल से भी कर सकते हो, या फिर अगर आपने किसी फैकल्टी के नोट्स लिए हुए हैं, नवंबर 23 के आपके पास नोट्स है, या फिर आपने मई 24 के लिए स्पेसिफिकली लॉ और एस सी एम पी के नोट्स बनाए हैं, मंगवाए हैं, जो भी जैसा भी आपका नोट्स या फिर मॉड्यूल से, आप उनका इंडेक्स एक बार बहुत अच्छे से पढ़ लेना। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आईसीएआई ने जो न्यू केस स्टडीज निकाली है, ओल्ड जो मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट हुआ करता था उसकी केस स्टडीज नहीं, जो न्यू केस स्टडीज एमटीपीज में निकाली है या फिर अलग से जो उन्होंने बुकलेट निकाली है केस स्टडीज की, वो नई केस स्टडीज आपको सॉल्व करना शुरू करना है। ऐसा नहीं आपको सारी केस स्टडीज करनी है, आपको जितनी केस स्टडी हो जाए आज के आज वो उतनी केस स्टडीज करनी है। आपको बस बेसिकली प्रैक्टिस करनी है कि भाई अगर ये क्वेश्चन आ रहा है तो मुझे वो क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना है, कहाँ से वो क्वेश्चन मिलेगा, कितना टाइम लग रहा है क्वेश्चन ढूंढने में, फिर उनको लिखने में कितना टाइम लग रहा है। फिर आते एग्जाम वाले दिन पे सिक्सटीन मई पे, तो सुबह सुबह सबसे पहले तो सारे पांचों सब्जेक्ट्स के, पांचों सब्जेक्ट्स मतलब F R, A F M, audit, D T, I D T, इन पांचों सब्जेक्ट्स के आपको एक बार इंडेक्स पढ़ लेना है, वही सेम आपके मॉड्यूल से या फिर आपके नोट से जो भी आप फॉलो कर रहे थे इन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के लिए।
और फिर उसके बाद लास्ट में आपको लॉ और एस का इंडेक्स एक और बार पढ़ लेना है, जिससे आपका वो और अच्छे से रिवाइज हो जाए। क्योंकि अब आते हैं कि आपको एग्जाम में क्या क्या कैरी करके लेके जाना है। This is an exhaustive list, इससे ज़्यादा आपको एक भी चीज़ नहीं कैरी करके लेके जानी है। सबसे पहला है आपको सारी की सारी आईसीएआई मॉड्यूल कैरी करके लेके जानी है, सारे सब्जेक्ट्स की, पांचों सब्जेक्ट्स की, लॉ की, एससीएमपी, जिसकी भी आपके पास आईसीएआई मॉड्यूल है, सारे सब्जेक्ट्स की सारी आईसीएआई मॉड्यूल आपको कैरी करके लेके जानी है। क्यों? क्योंकि आईसीएआई ने अगर कोई थियोरी क्वेश्चन पूछ लिया किसी भी सब्जेक्ट में, एफआर में, एफएम में, ऑडिट में, डीटी में, आईडीटी में, लॉ में, एससीएमपी में, किसी भी सब्जेक्ट में, तो आपको वो थियोरी क्वेश्चन आईसीएआई मॉड्यूल से ही मिलेगा। अगर कॉन्सेप्ट नोट्स में वो टॉपिक मिल भी गया तो वो इतना डिटेल में नहीं मिलेगा जितना आईसीएआई मॉड्यूल में है। और आईसीएआई जो मार्क्स देगा वो ऑब्वियसली कॉपी पेस्ट आंसर के ही देगा, मतलब तो आपको उसके लिए आईसीएआई मॉड्यूल तो लेके जानी ही पड़ेगी सारे सब्जेक्ट्स की। फिर आपको सारे कॉन्सेप्ट नोट्स लेके जाने हैं, जिस भी सब्जेक्ट के लिए आपने कॉन्सेप्ट नोट्स रेफर किए वो सारे सब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट नोट्स आप लेके जाओ। इससे होगा क्या कि जो पर्टिकुलर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ गया, कोई थियरी टॉपिक आ गया जो आपको पता है कि भाई ये कॉन्सेप्ट नोट्स में है, तो आप डायरेक्टली वो कॉन्सेप्ट नोट्स पे जाके जल्दी जल्दी सर्च करके वो सॉल्व कर सकते हैं। इसलिए आपको सारे कॉन्सेप्ट नोट्स लेके जाने हैं। तीसरा आपको एक एक्स्ट्रा चीज लेके जानी है, वो है कंपाइलेशन। कंपाइलेशन जो भी past year RTP, MTP, previous year question paper जो मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट हुआ करता था उसके भी past year RTP, MTP, previous year question paper जितने भी क्वेश्चंस है उनका कंपाइलेशन आपको लेके जाना है। ये, ये आप या तो अतुल सर की बुक लेके जा सकते हैं या रोहित सर की बुक लेके जा सकते हैं। ये जरूर लेके जाना। क्यों लेके जाना? क्योंकि अगर बाय चांस, मतलब वैसे रिपीटेड केस स्टडीज आने के चांसेस मुझे थोड़े कम लग रहे हैं, ठीक है, अगर बाय चांस भी गलती से भी आईसीएआई ने अगर एक भी केस स्टडी रिपीट कर दी और आप इनकी बुक नहीं लेके गए थे और आपको एग्जाम के बाद पता चला कि भाई आईसीएआई ने केस स्टडी रिपीट करी है, तो सोचो आपको कितना रिग्रेट होगा कि आप 25 में से 25 मार्क आराम से स्कोर कर सकते थे, लेकिन आपने वो बुक नहीं लेके गए, इसलिए आपने 25 मार्क गवा दिए। तो ऐसा बिल्कुल मत करना, ये केस स्टडी की बुक तो लेके ही जाना कंपाइलेशन वाली। और लास्ट में मैं आपको बता दूं, आपको क्वेश्चन बैंक लेके जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर पेपर राइटिंग के लिए मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ कि पेपर राइटिंग आपको कैसे करनी है। सबसे पहले आपको जो 15 मिनट्स मिलेंगे ना, इसमें आपको चेक कर लेना है कि कोई रिपीटेड केस स्टडी है कि नहीं है। 15 मिनट्स में आपको पांच केस स्टडीज चेक करने में इतना टाइम तो लग ही जाएगा। फिर करना है कि सपोज आपने कोई केस स्टडी ली, फर्स्ट केस स्टडी ली, आपको एमसीक्यूज तो चेक नहीं करने, आपको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन चेक करने हैं। तो डिस्क्रिप्टिव में आपने पहला क्वेश्चन पढ़ा, पहला क्वेश्चन ढूंढने की कोशिश करी कि वो क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि नहीं हुआ। आपको पता चला रिपीट नहीं हुआ है, तो आपने ये सोचा कि भाई ये क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ मतलब ये केस स्टडी रिपीट नहीं हुआ, सेकंड केस स्टडी पे जाते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है, आपको उस पर्टिकुलर केस स्टडी के सारे के सारे डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन सर्च करने हैं। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हमारे टाइम पे मतलब नवंबर 23 में इकोलॉ के एग्जाम में उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने केस स्टडी रिपीट कर दी थी, थोड़ा सा ट्वीक कर दिया था। जो तो first question, first descriptive question था वो मैच नहीं हो रहा था, लेकिन सेकंड डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन मैच हो रहा था एक केस स्टडी से। तो अगर किसी ने सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन मैच कर लिया होगा तो उसको वो केस स्टडी नहीं मिली होगी। मैंने सारे क्वेश्चन मैच करने की कोशिश करी थी तो मुझे सेकंड क्वेश्चन मिल गया था कि भाई सेकंड क्वेश्चन किसी पर्टिकुलर केस स्टडी में रिपीट हो रहा है, तो उससे मुझे पता चला कि ये केस स्टडी रिपीटेड है, बस थोड़ी सी ट्वीक कर दिया इसे। तो आपको सारे क्वेश्चन ऐसे चेक करने हैं। तीसरा, आपको सबसे पहले तो रिपीटेड केस स्टडीज ही करनी है। ऐसा मत करना कि भाई रिपीटेड है कॉपी पेस्ट करना है तो पहले जो नहीं रिपीट हुई है वो वाली कर लेते हैं, फिर जो रिपीट हुई है वो वाली कर लेंगे। ऐसा मत करना, पहले आप रिपीटेड केस स्टडी करना, क्योंकि आपको पता नहीं ना आपको रिपीट करने में आपको, आपको कॉपी पेस्ट करने में कितना टाइम लगेगा। तो सबसे पहले रिपीटेड केस स्टडी करनी है, उसके बाद जो नई केस स्टडीज आई है वो आपको सॉल्व करनी है।
Allot one hour per case study है तो आपको भी पता होगा चार घंटे है, चार केस स्टडी आपको करनी है, एक केस स्टडी ऑप्शनल में जाएगी। क्वेश्चन नंबर वन इसमें कंपलसरी नहीं है, ये भी ध्यान देना कि आप क्वेश्चन नंबर वन चाहो तो वो भी ऑप्शन में छोड़ सकते हो। इसमें मैं बता दूं आपको कॉपी पेस्ट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा कंपेयर टू आप जो आंसर दिमाग से लिखते हो। कॉपी पेस्ट करने में आपको पहले वो पढ़ना पड़ता है, फिर उसको लिखना पड़ता है, फिर उसको वापस पढ़ना पड़ता है कि आपने सही लिखा है कि नहीं लिखा है, तो इसमें आपका ज़्यादा टाइम जाता है। तो इसमें आपको स्पीड स्पीड आपको बहुत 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 ज़्यादा रखनी पड़ेगी इस पेपर में। फास्ट स्पीड होनी चाहिए और कंटेंट टू द पॉइंट लिखना, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा भर भर के आप लिख रहे हो, आपको जो भी दिख रहा है सब कुछ आप लिख रहे हो, ऐसा मत करना, लेकिन टू द पॉइंट कंटेंट लिखना, क्योंकि इसमें आपका पेपर छूटने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। और सबसे पहले आपको सारे क्वेश्चंस पढ़ने हैं, उसके बाद ही आप केस स्टडी पढ़ना, ताकि आप केस स्टडी पढ़ते पढ़ते आपका क्वेश्चन दिमाग में रहेगा तो आपको पता चलेगा अच्छा इस क्वेश्चन का आंसर ये वाली केस, ये वाले पॉइंट है। ये सारी चीज़ें जो थी वो आपको आईबीएस के पेपर में ध्यान रखनी है। और ये मैंने आपको ऊपर अपना 1.5 डे स्ट्रैटेजी बता दिया। अगर आपको कुछ भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो all the best for this last exam of CA final. Finally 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 हमारा एग्जाम जो है वो खत्म होने वाला है। हम बिल्कुल ये इंश्योर करके चलेंगे कि हमारा जो लास्ट एग्जाम है CA Final का, वो हमें एग्जेम्पशन, एटलीस्ट एग्जेम्पशन तो दिला दे, ताकि अगर हमारा कहीं सेट ऑफ में ऊपर नीचे भी हो रहा हो तो ये एग्जाम जो है वो हमें सेट ऑफ में मदद करेगा। और अगर कोई रैंक लिए प्रिपेयर कर रहा है तो ये वो पेपर है जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं ना अनसर्टेनिटी है बच्चों को कि भाई ये पेपर में क्या आएगा, कहाँ से आएगा, तो ये पेपर जो है वो रैंक आपकी ऊपर नीचे कर सकता है। तो ये पेपर आपका एकदम क्रिस्टल क्लियर प्रिपेयर होना चाहिए और ये वाली स्ट्रैटेजी से आपका ये पेपर बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। सो आई होप आपको ये वीडियो से कुछ इंसाइट्स मिली होंगी। Do share it with your friends. बस duwaoon me yaad rakhna। Thank you, bye bye.